अगली कबर 36 गड़ के कोरिया से है जहां जीले में स्वाइन फुलू से दूसरी मौत की ख़बर से शेहर में हडकंप मच गया। बता दें कि स्वाइन फुलू के चपेट में आने के बाद मृतक रायपूर के एक नीजी अस्पताल में इलाज के लिए गया था। ये दोरान पैसे खत्म होने पर मृतक को मेडिकल कॉलेज अंबिकापूर के लिए रैपर कर दिया गया जहां इलाज के दोरान बुजूर्ग की मौत हो गई। बताय जा रहा है कि मृतक ग्राम कट कोना का रहने वाला था कोरिया से विशाल सिंग के रिपोर्ट।